दोस्तों ये वही जुगाड़ है जिसको मैंने आपको थंबनेल में दिखाया है। यहाँ पर मैं सिर्फ टू फिफ्टी रुपीज़ मंथली पे करता हूँ as a jio fiber plan, और वहाँ पर मेरे को सारे की सारी चीज़ें मिल जाती है, like thirty M B P S unlimited data, और यहाँ पर मेरे को सारे के सारे ओ टी टीज़ फ्री मिल जाती हैं। तो ये सब का सब मैंने जुगाड़ करा है। ये कैसे करा, क्या करा, पूरा वीडियो एंड तक के बने रहो, यहाँ पे सारी चीज़ें डिटेल में एक्सप्लेन करूँगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले तो यहाँ पर मैं आपको प्लान के बारे में पूरा डिटेल समझाता हूँ, जो एक्चुअल प्लान है। बाद में जुगाड़ करके मैं इसको कितना कम करवाया वो आगे बताऊंगा, ठीक है। तो देखो सबसे पहला प्लान जो है यहाँ पे आपको तीन महीने का लेना पड़ता है jio airfiber, इक्कीस सौ का मिलता है, इंस्टॉलेशन फ्री रहेगा। और सबसे लीस्ट प्लान जो मिलता है हमें इक्कीस सौ का, वो होता है थर्टी एम बी पी एस की स्पीड रहती है आपकी, और ये आपको जो है आ, एक मंथ में हज़ार जी बी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। मतलब वन मंथ में हज़ार जी बी, फिर नेक्स्ट मंथ में हज़ार जी बी, फिर नेक्स्ट मंथ में हज़ार जी बी, ठीक है। तो ऐसे तीन मंथ का कितना हुआ, हज़ार हज़ार तीन हज़ार जी बी आपको मिलता है। अनलिमिटेड बोलते हैं बट अनलिमिटेड होता नहीं है, हज़ार जी बी आपको मंथली मिलता है, बट वो बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। अब आगे बात करते हैं, यहाँ पर जो है आपको इसमें चौदह ओ टी टी ऐप्स मिलती है, जियो टी वी प्लस वगैरह उसमें देखने को मिलेगा, बाकी सारे मिल जाती हैं एक्सेप्ट अमेजॉन प्राइम और नेटफ्लिक्स, इनके प्लान्स आपको अलग से लेने पड़ेंगे। ये दो ओ टी टी छोड़ के बाकी पूरे O T T near to near सभी आ जाते हैं, ठीक है। और इसमें आपको जो है एक फाइबर का बॉक्स वगैरह देखने को मिलता है, सेट टॉप बॉक्स मिलता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाती है। अभी आपको एक एक चीज़ मैं डिटेल में दिखाऊंगा, पूरा डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा, वीडियो को एंड तक के बने रहो ताकि आपको सारी चीज़ें डिटेल में समझ सके, समझ पाओ कि ये जुगाड़ कैसा है। देखो इसके साथ मेरे को सेट टॉप बॉक्स मिला, फिर ये आपको देखने को मिल रहा है, ये है हमारा राउटर मिलता है इसके साथ, ठीक है। और राउटर के पीछे आपको जो है तीन पोर्ट्स मिलती है, मतलब तीन खाली पोर्ट्स मिलेंगी। मैंने एक पोर्ट यहाँ पे ऐड करके रखा है, वो पोर्ट मैंने एक लैन निकाला है। अब ये लैन कहाँ ले जा रहा हूँ उसके बारे में भी आपको एक्सप्लेन करूँगा, ठीक है। तो जैसे कि मैंने यहाँ पे तीन पोर्ट्स हैं, तो देख पा रहे हो यहाँ पे तीन पोर्ट्स में से एक पोर्ट मैंने यहाँ पे कनेक्ट करा है, तो बाकी के दो पोर्ट्स खाली है, आप कुछ भी लगा सकते हो, लैपटॉप लगाओ या फिर उस लैन को आप अपने दूसरे वाले रूम में ले जाके दूसरे लैपटॉप टीवी को भी लगा सकते हो। आगे बात करते हैं और क्या क्या चीज़ें हैं। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हो ये सारे के सारे ओ टी टीज़ फ्री है, पूरे के पूरे ओ टी टीज़ यहाँ पे फ्री है, और इनको आप डिफरेंट डिफरेंट डिवाइसेस में लॉगिन भी कर सकते हो, चार पांच डिवाइसेस में लॉगिन कर सकते हो, अपने चार पांच फोन्स में लॉगिन कर सकते हो। तो ये सारे के सारे ओ टी टीज़ आपको देखने को मिल जाएंगे जो दिख रही है आपको, ठीक है। जियो सिनेमा हो गया और बाकी यहाँ पर डिज्नी हॉटस्टार वगैरह सब कुछ यहाँ पे आपको फ्री मिलेगा, एक्सेप्ट यहाँ पर आपको नेटफ्लिक्स और जो अमेज़ॉन प्राइम होता है ये दोनों जो है महंगे आते हैं और इनका अलग से प्लान लेना पड़ता है, तो ये काफ़ी ज़्यादा महंगे पड़ते हैं। तो उसके बारे में हम यहाँ पे बात नहीं करेंगे, जो हमको थर्टी एम बी पी एस के साथ देखने को मिल रहा है उन्हीं के बारे में यहाँ पर हम बात करते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे जैसे कि आपने देखा ये सारे ओ टी टीज़ आपको फ्री देखने को मिलती है, ओके। और ये आप चार पाँच डिवाइसेस में लॉगिन कर सकते हो।
चलो अब हम आ चुके हैं छत के ऊपर। यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हो डिश लगा हुआ है। डिश को मैंने यहाँ पर एक अटैच करके रखा है, ये हमारा jio airfiber का एंटीना, ठीक है। डिश के साथ कोई कनेक्शन नहीं है, जस्ट नट बोल्ट कसने के लिए डिश को यहाँ पे मैंने अटैच करके रखा है। और यहाँ पर इसको दो वायर्स नीचे जा रही है, एक वायर जैसे कि आप देख पा रहे हो एक वायर नीचे जा रहा है और दूसरा वायर यहाँ पे कहीं तो भी लंबा कहीं दूसरे कहीं तो भी बिल्डिंग में जा रहा है। और इस वायर की लेंथ 80 मीटर्स है। कितना? 80 मीटर्स। और ये एक लैन वायर है और इस लैन वायर को मैंने अटैच करा है मेरे दूसरे बिल्डिंग में, मतलब मेरा जो jio airfiber है वहाँ से मैंने 80 सेंटीमीटर लैन केबल निकाल के उसको मैंने अटैच करा है मेरे दूसरे कहीं तो भी बिल्डिंग में। और अगर आप जानते होंगे जो लैन की लेंथ मतलब हम रख सकते हैं वो 100 मीटर लास्ट रख सकते हैं, तो 80 मीटर तक के लॉन्ग पे मैंने दूसरे बिल्डिंग में इसको दिया है। इसी jio airfiber का जो लैन है यहाँ से कनेक्ट करके मैंने दूसरे बिल्डिंग में दिया है। मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे, ठीक है। एंटीना से नहीं कनेक्टेड है वो, jio airfiber से कनेक्टेड है। एंटीना का वायर तो गया नीचे, ठीक है। और ये मैं दूसरे बिल्डिंग में आ चुका हूँ, जैसे कि आप देख पा रहे हो। दूसरे बिल्डिंग तक मैंने बोला था ना वो लैन वायर निकाला है, मतलब मेरे जो दूसरा जो घर था, अभी जो रिसेंटली मैंने घर दिखाया, उस घर में से मैंने लैन केबल निकाला एयर फाइबर को कनेक्ट करके और यहाँ से दूसरे बिल्डिंग तक लाया हूँ। देख, देख पा रहे हो यहाँ पे। और इसकी लेंथ है 80 मीटर्स, ओ माय गॉड। और यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हो, यहाँ पर मैंने इस घर में, मतलब ये मेरे दूसरे चाचा जी का घर है, तो वो जो लगाया हुआ है जब ये रिसेंटली दिखाया वो पहला घर, पहले घर में jio airfiber का कनेक्शन ले रखा है और वहाँ से मैंने लैन को निकाला दूसरे बिल्डिंग तक के, ठीक है। अब ये देखो, और यहाँ पर मैंने दूसरा राउटर कनेक्ट किया है, जैसे कि आप देख पा रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पर उसी jio airfiber को लैन केबल के थ्रू इतना लंबा निकाल कर यहाँ पर मैंने दूसरा राउटर कनेक्ट करा और यहाँ पे भी मैंने कनेक्शन बिल्ड करा। इस पूरे बिल्डिंग में मेरे को यहाँ पे राउटर का कनेक्शन है, तो यहाँ पर इसका लैन केबल मैंने जो है निकाल के उस राउटर में से और एक लैन निकाला और उसको मैंने अटैच करा मेरे दूसरे एंड्रॉयड टीवी के ऊपर, जैसे कि आप देख पा रहे हो। और इस दूसरे एंड्रॉयड टीवी में मैंने क्या करा है, सारे ओ टी टीज इंस्टॉल कर लिए। यहाँ पर मेरे पास कोई सेटअप बॉक्स नहीं है, जो जियो का कोई सेटअप बॉक्स नहीं है। यहाँ पर मैंने दूसरा, मतलब जितने भी ओ टी टी ऐप्स है जो चौदह फ्री मिल रही हूँ, सारे के सारे इंस्टॉल कर लिए, इंक्लूडिंग जियो टी वी प्लस। जी गाइस, आप जानते होंगे जियो टीवी प्लस में आपको सारे के सारे चैनल्स वगैरह सब देखने को मिलती है, जो कि जियो के थ्रू ही मिलता है। और जियो का एयर फाइबर का आपको जो है फ़ोन नंबर डालना पड़ता है रजिस्टर वाला, दैट्स इट, और आप पूरा एंजॉय कर सकते हो कंटेंट, पता है ना। तो सेम चीज़ यहाँ पर मैंने सारे ओ टी टीज लॉग इन कर लिए उसी नंबर से, जो कि जिस नंबर से jio airfiber खरीदा है, ओके। क्योंकि पांच डिवाइसेस तक के हम लॉग इन कर सकते हैं, जैसे कि ऑफिशियली जियो की तरफ से ही यहाँ पर ये स्टेटमेंट है। और यहाँ पर बाकी की चीज़ें यहाँ पे देख सकते हो, स्पीड वगैरह नियर टू नियर सेम देखने को मिलती है वहाँ पर। यहाँ पर यहाँ पे लैन इतना लंबा लिया है भाई, 80 मीटर्स का लैन लिया है मैंने, 80 मीटर्स। वो कहाँ मेरी बिल्डिंग दूसरी वाली और ये बिल्डिंग कहाँ इतने दूर, मतलब इस तरह से जो है यहाँ पर आप कितने चाहे उतने लैन निकाल के अपने नेबर्स को या फिर अपने दूसरे फैमिली मेम्बर्स को भी दे सकते हो, ठीक है।
आगे बताऊंगा मैंने और क्या क्या चीज़ें करी है, पूरा वीडियो एंड तक के देखो, सब कुछ आपको डिटेल में समझेगा, ठीक है। आप बहुत फ़ायदा उठा पाओगे इसका प्रॉपरली। सो यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो स्पीड वगैरह अभी प्रेजेंटली तो उतना कुछ खास दिखा नहीं रहा है, बट एक्चुअली इसकी speed near to near same है, सिर्फ दो या तीन या फिर आप ज़्यादा से ज़्यादा मैक्स पाँच एम बी का फ़र्क आपको देखने को मिलेगा बस। मतलब इसमें स्पीड जो टेस्ट करते हैं हम उसमें, अदरवाइज़ वहाँ पे thirty M B P S show करता है, यहाँ पे भी near to near twenty eight M B P S, twenty seven M B P S show करता है। मतलब लैन इतना लंबा हुआ है करके कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आप हंड्रेड मीटर से लॉन्ग और दूर ले जाना चाहते हो तो वहाँ पे रिपीटर यूज़ करना पड़ सकता है, ये चीज़ आपको पता ही होगी। बट हम उतना और खर्चा नहीं करना चाहते, सिर्फ एक लैन लगाया मैंने उतने दूर तक के, ठीक है। सो यहाँ पे लैन केबल मैंने लगाया, सस्ता वाला, ज़्यादा महंगा भी नहीं है। और यहाँ पर मैंने 80 मीटर्स का लैन केबल अटैच करा है भाई साहब। और स्पीड वगैरह यहाँ पे पूरा देख सकते हो, नियर टू नियर वहाँ जितना है यहाँ पे भी उतना आपको देखने को मिल जाएगा। सारे ओ टी टीज़ मैंने यहाँ पे लॉगिन कर रखे हैं, सब कुछ सही है, ठीक है। और जियो टीवी प्लस वहाँ पे भी देख पा रहा हूँ, यहाँ पे भी देख पा रहा हूँ। वहाँ तो मेरा सेटअप बॉक्स रहता है दूसरे घर में, और यहाँ पर मैं जियो टीवी ऐप को इंस्टॉल कर रखा है। अब इसका क्या फ़ायदा मैं बताता हूँ। आप एक जियो फाइबर की हेल्प से आप अपने नेबर्स को या फिर फैमिलीज़ को लैन केबल के थ्रू शेयर कर सकते हो डेटा। उसके बाद सिर्फ डेटा ही शेयर नहीं कर सकते हो, उसके बाद आप जो है उसमें जो भी ओ टी टीज़ है सब कुछ शेयर कर सकते हो, जियो टीवी प्लस इंक्लूडिंग सब कुछ शेयर कर सकते हो, डिज्नी हॉटस्टार वगैरह वगैरह सारे के सारे ऐप्स आप जो ओ टी टी ऐप्स हैं उनमें आप लॉगिन शेयर कर सकते हो। भाई सब कुछ मिलता है, बस आपके पास एक एंड्रॉयड टीवी होना चाहिए और आपके नेबर्स के पास एंड्रॉयड टीवी होना चाहिए, दैट्स इट. आप पूरी की पूरी चीज़ें एंजॉय कर सकते हो, सब कुछ फ्री में एंजॉय कर सकते हो, ठीक है। बस अब आपको मैं आपको इसका असली गेम प्ले बताता हूँ आपको क्या है। तो देखो यहाँ पर मैंने करा क्या है, पूरा ध्यान से सुनना। मैंने एक जियो फाइबर कनेक्शन लिया, उसके ऊपर से मैंने अलग अलग कनेक्शंस निकाले लैन के, और उन लैन को मैंने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। एंड्रॉयड टीवी जहाँ जहाँ है मेरे नेबर्स हो सकते हैं, फैमिलीज हो सकते हैं, चलो नेबर्स को पकड़ लेते हैं। तो मैंने दो नेबर्स को वगैरह और शेयर करा। तो यहाँ पर कितना हुआ अगर मैं अलग करूँ तो देखो यहाँ पर जो है two fifty rupees, two fifty rupees and two fifty rupees, ठीक है, और पचास रुपये कमी हुआ, मतलब सात सौ रुपये का प्लान और पूरा का पूरा मैंने तीन लोगों को बांटा। आई I mean mean, मेरे को पकड़ के तीन लोग या मेरे को छोड़ के दो लोगों को मैंने बांटा लैन। तो उसके केस में क्या हुआ, मेरे को यहाँ पर दो सौ पचास रुपये प्लान पड़ा, बस दो सौ पचास रुपये, सारे O T Ts free, thirty M B P S unlimited data free, ठीक है। अब यहाँ पे एक कैच है, अनलिमिटेड डेटा बोलते हैं लोग, बट ये अनलिमिटेड होता नहीं है। थाउजेंड जी बी आपको मंथली मिलता है, एक मंथ में आपको थाउजेंड जी बी यूज़ करना है, तो आप तीन डिफरेंट डिफरेंट डिवाइसेस में यूज़ कर सकते हो। अब आपको करना क्या है, यहाँ पे एक चीज़, फोर के में वीडियोस प्ले नहीं करना है, वरना आपका थाउजेंड जी बी खत्म हो जाएगा। नोट दिस पॉइंट. अब मेरे केस में यहाँ पर मैं यहाँ पे यहाँ पे एक टीवी चल रही है मेरी, और वहाँ पे जब भी दिखाया था जहाँ पे जियो एयर फाइबर का कनेक्शन है वहाँ पर एक टीवी चल रहा है। तो यहाँ पे दोनों में आ, एच डी एच डी चलाते हैं, यहाँ पर फोर के यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है। तो फोर के यूज़ नहीं करते तो यहाँ पर डेटा जो है सफिशिएंट होता है, थाउजेंड जी बी और बच भी जाता है, थाउजेंड जी बी तक यहाँ पे यूज़ कर लेते हैं। और यहाँ पे वाईफाई का कनेक्शन है, तो यहाँ पर मैंने यहाँ पे और एक राउटर फिट करा है, तो यहाँ से मैं मोबाइल्स भी यूज़ कर ले सकते हैं। तो यहाँ पे घर में यहाँ पे जितने भी लोग हैं हम मोबाइल्स वगैरह भी यूज़ कर लेते हैं। तो मतलब यहाँ पे वाईफाई पूरा डिस्ट्रीब्यूट कर लिया, ओ टी टीज़ ऐप्स वगैरह भी डिस्ट्रीब्यूट हो गई, सब कुछ यहाँ पे आप आराम से यूज़ में ले सकते हो। बस यहाँ पर एक ही दिक्कत आ सकती है, एक ही दिक्कत आ सकती है, वो क्या है कि आपका डेटा जो है वो कम पड़ सकता है। तो डेटा बूस्टर प्लान नहीं डालना है आपको। डेटा बूस्टर प्लान डालने से यहाँ पर आपको बेटर रहेगा कि आप प्लान ही खरीद लो। तो जो आपको, अम, सात सौ रुपये का प्लान आता है वो प्लान का रिचार्ज आप कर सकते हो, ठीक, वो बेटर रहेगा, ठीक है। तीन महीने का, छः महीने का, साल का ऐसे आता है तो आप डाल सकते हो वो, ठीक है। और सबसे अच्छी बात यहाँ पर अगर आप दो, अ, मतलब दो फैमिलीज़ या दो नेबर्स को आप शेयर कर सकते हो और वो डेटा सफिशिएंट हो जाएगा आपके लिए। मतलब एक आप यूज़ करो और दूसरा पर्सन यूज़ करेगा। तो यहाँ पर मेरे केस में मैं बताता हूँ, यहाँ पर मैं जहाँ जियो फाइबर का कनेक्शन लगा हुआ है वहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ, और यहाँ पे ये जो मेरा दूसरे चाचा जी का घर है यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं दोनों जन, तो दोनों जन यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पे कितना मतलब, अ, हज़ार जी बी जो है मंथली सफिशिएंट हो रहा है और दो सौ तीन सौ जी बी बच जा रहा है। अब दोनों जगह पे जो है कंटिन्यूसली टीवी तो नहीं चलता है, बट हाँ आपके आप चौबीस घंटे बारह घंटे में आप पकड़ लो, बारह घंटे में छः घंटे टीवी चलती है, छः क्या उससे ज़्यादा ही चलती है दोनों से, यहाँ पे छः घंटा और वो उस जगह पे छः घंटा, ऐसा समझ लो, ठीक है। तो इस तरह से अगर मैं यूज़ करूँ तो इस तरह से हमें देखने को मिलता है। तो आप ज़रूर ट्राई कर सकते हो इसको, जुगाड़ को। तो ये था जुगाड़। आप यहाँ पर जो है फुल फोर के में ना देखते हुए कुछ कम क्वालिटी में देखोगे तो तीन जन आप यूज़ कर सकते हो। तो इस तरह से ये जुगाड़ कर सकते हो। वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। अगले वीडियो मिलते हैं। लव you दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर।